गेट से कोई लेना देना नहीं, अगर मिस हो गया है और नहीं दे रहे हो गेट तो बिना गेट के भी अप्लाई कर सकते हो, तो बहुत अच्छी अपडेट है। मतलब ग्रेजुएशन करोगे और आपको यहाँ पे पैसा भी मिलेगा। छप्पन हजार एक सौ ये आपका बेसिक पे है, बाकी सारे अलाउंस वगैरह आप कंप्लीट करोगे, मतलब ये आप टोटल करोगे एक लाख सात हजार के करीब का अमाउंट होगा, जो कि बहुत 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 अच्छा है। लास्ट डेट जो है वो थर्टी जनवरी है, तो आपको आपके पास एक्चुअली अगर देखने जाए तो तीन दिन है या चार दिन है, तीन दिन है टू बी स्पेसिफिक। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका talk with abdul चैनल पे। BARC के अपडेट, भाई यहाँ पे मोस्ट डिजायरेबल अपडेट है और ये अपडेट की हर साल ऑलमोस्ट जो अगर पास आउट हो रहा है वो राह देखता है। यहाँ पे GATE Compulsory नहीं है, आप बिना गेट के भी अप्लाई कर सकते हो। तो इस वीडियो को एंड तक देखना, डिटेल में बात करूंगा और सारी चीजें बताऊंगा। अगर eligible हो अप्लाई फटाफट से कर देना। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को हम शुरू करते हैं। देखो यार, एक गलती मेरे से हुई है जो कि यहाँ पे इसके लिए मैं सॉरी कहना चाहूंगा। इस अपडेट को थोड़ा सा हम ध्यान से निकल गया, जिसकी वजह से थोड़ा डिले हो गया, थोड़ा हमारी टीम कम्युनिकेशन थोड़ा जो है हो गया, जिसकी वजह से हमें लेट से यहाँ पे इसके बारे में आइडिया आया। ये ऑलरेडी शुरू हो चुकी है थर्टी जनवरी से, थर्टी, थर्टी दिसंबर एंड सेकेंड जनवरी से ऑलरेडी शुरू हो चुकी है। इसका एम्प्लॉयमेंट में आ गया था तीस दिसंबर को और सेकेंड जनवरी को ये अनाउंस हो गई थी। इसकी लास्ट डेट जो है वो थर्टी जनवरी है, तो आपको आपके पास एक्चुअली अगर देखने जाए तो तीन दिन है या चार दिन है, तीन दिन है टू बी स्पेसिफिक, क्योंकि जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब सत्ताईस तारीख है। आपको जितना जल्दी हो सके अप्लाई करना होगा। ये मैं इसीलिए पहले बता रहा हूँ ताकि ऐसा ना हो कि यार तीन दिन पहले वीडियो अपलोड की और आखिरी तक डेट ही नहीं बताई है। eligibility criteria के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे ना तो यहाँ पे डीजी ये BARC की इस अपडेट की खासियत का है, क्या है वो समझ लेते हैं। देखो ये इससे पहले मैं आपको बताता हूँ, दो इनके प्रोग्राम है, एक है OCES और एक है DGFS। ध्यान से सुनना, इसके बारे में आगे नोटिफिकेशन में कंटिन्यू करूंगा। OCES मतलब कि अगर आपने ग्रेजुएशन अभी कंप्लीट कर लिया, आप OCES ज्वाइन करना चाहते हो तो OCES में ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें होगा क्या कि ये एक साल तक BARC आपको ट्रेनिंग देगा। टेंशन मत लो, सैलरी यहाँ पे पचपन हजार पर मंथ आपको मिलना शुरू हो जाएगी। DGFS में क्या है, DGFS में आप दो साल के लिए एक तरीके का प्रोग्राम करोगे जो कि यहाँ पे लेवल होता है मास्टर्स का, मतलब आप मास्टर्स कंप्लीट कर लोगे या तो DAE का इनके जो इंस्टीट्यूट है इनके साथ या IIT के साथ। आपका यहाँ पे फीस वगैरह वो सब BARC संभाल लेगा, आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे पैसा भी हाथ में मिलेगा। और जैसे ये कंप्लीट होता है उसके बाद आपकी यहाँ पे जॉब शुरू हो जाएगी और ग्रुप ए ऑफिसर की जॉब शुरू होगी। मतलब कि आपका यहाँ पे जो है पैसा, जो सैलरी रहेगी वो टॉप क्लास रहेगी। यहाँ पे क्या होगा, एक साल की ट्रेनिंग के बाद आपको यहाँ पे एग्जाम वगैरह देनी होगी, क्लियर कर लोगे तो आपको यहाँ पे जो है पोस्टिंग मिल जाएगी और आप यहाँ पे Scientist बन जाओगे। तो दोनों केसेस में जॉब मिलेगी, बट फर्क ये, ये एक साल का, ये दो साल का है। यहाँ पे कॉलेज की फीस कवर हो जाएगी, थोड़ा पैसा मिलेगा। यहाँ पे पहले ही दिन से, पहले ही मंथ से फिफ्टी फाइव थाउजेंड आपको मिल जाएंगे एंड जॉब लगेगी उसके बाद तो ये अमाउंट जो है एक लाख के ऊपर हो जाएगा। सो ये चीज समझ लेना।
दो चीजें हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं तो भाई training scheme and employment description इसके बारे में इन्होंने बताया हुआ है। तो BARC के बारे में थोड़ा बहुत है, DGFS है जैसा कि मैंने आपको बताया था, DAE graduate fellowship scheme for engineering graduates and ये एक OCES है, orientation course for engineering graduates. ये दोनों चीजें हैं जिसके बारे में मैंने आपको बताया था। अब यहाँ पे आते हैं कि भाई अगर आप यहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हो तो OCS 24-25 ये एकेडमिक ईयर है। यहाँ पे इन्होंने इन शॉर्ट ये बताया हुआ है कि कौन सी जगह पे ट्रेनिंग होगी। 5 BARC के सेंटर्स है जिसमें यहाँ पे मुंबई, कलपक्कम, इंदौर, हैदराबाद, ये जो है इसके अलावा की लिस्ट भी यहाँ पे दी हुई है, 4 यहाँ पे दिए हुए हैं, पांचवा पता नहीं कहाँ चला गया है। हाँ, ये आपके 5 सेंटर रहेंगे, आप पसंद से अपना जो है सेंटर सेलेक्ट कर सकते हो। एंड जो इनका जो है मान लो कि DGFS है उसमें आपको जो है यहाँ पे M.Tech करना रहेगा, वो आप करोगे होमी भाभा नेशनल इंस्टीट्यूट से। अब ये जो है वो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ये नेक्स्ट लेवल के इंस्टीट्यूट है सारे, यहाँ पे ऐसे ही आपको एडमिशन नहीं मिल जाएगा, तगड़ा सा इंटरव्यू क्रैक करना रहेगा। ये training scientific officer, training scientific officer की पोस्टिंग जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगी OCS के अंदर। जैसे ही आप ज्वाइन करोगे आपको TSO का नाम दिया होगा, इसलिए आप इंटरनेट पे देखते हो BARC TSO, TSO यानी ट्रेनिंग साइंटिफिक ऑफिसर, क्योंकि आप अभी ट्रेनिंग में हो। फिर आपको यहाँ पे साइंटिफिक ऑफिसर की पोस्टिंग मिल जाएगी। सो अब आते हैं कि भाई यहाँ पे 2 साल का ये जो है वो किस तरीके से, तो BARC की स्कूल्स वगैरह है वहां पे आप कर पाओगे एंड उसके बाद ग्रुप ए की पोस्ट मिलेगी जैसा कि मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट आते हैं कि भाई अगर आप यहाँ पे ज्वाइन करते हो तो आपको पैसा वगैरह कैसे मिलेगा। तो भाई आपको OCS के TSO यानी कि पहले एक साल वाला जो प्रोग्राम है जिसमें आपको जॉब चाहिए तो आपको 55,000 पर मंथ मिलना शुरू हो जाएगा। एक साल तक पर मंथ 55,000 मिल जाएंगे और इसके साथ साथ वन टाइम बुक अलाउंस 18,000 का मिलेगा, ये आपको जो है मिलता रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें कि भाई DGFS का क्या होगा, तो DGFS का क्या है कि भाई वन टाइम यहाँ पे paid stipend 55,000 per month for 2 years and reimbursed the tuition fee. Okay, मेरी एक मिस्टेक थी, 2 साल तक हर महीने 55,000 मिलेंगे, साथ में आप M.Tech भी करोगे, मतलब ग्रेजुएशन करोगे और आपको यहाँ पे पैसा भी मिलेगा और वन टाइम आपको 40,000 का ग्रांट भी मिलेगा जो प्रोजेक्ट्स वगैरह कंप्लीट करने होंगे। लेकिन ये DGFS में आपको जो सुनने में या दिखने में जो इजी लग रहा है, देखो ये आपको अपने खर्चे पे मास्टर्स करवाएंगे तो इनकी कमिटमेंट भी आपके पास ज्यादा होगी, वो आपसे ज्यादा कमिटमेंट मांगेंगे, थोड़ा आपके पास ज्यादा टाइम मांगेंगे, जो बॉन्ड वगैरह होगा वो ज्यादा होगा कंपेयर टू OCS। यहाँ पे ये थोड़ा रहेगा, लेकिन अगर हम बात करें तो दोनों के दोनों प्रोग्राम बहुत अच्छे हैं। बात करते हैं यहाँ पे डिटेल में कि भाई आप यहाँ पे जैसे कि मान लो OCS कंप्लीट कर लिया तो आपको पैसा कितना मिलेगा। तो भाई आपको 56,100 लेवल 10 के पे पे रखा जाएगा, ये आपका बेसिक पे रहेगा 56,100, ये आपका बेसिक पे है। बाकी सारे अलाउंस वगैरह आप कंप्लीट करोगे, मतलब ये आप टोटल करोगे 1,07,000 के करीब का अमाउंट होगा, जो कि बहुत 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 अच्छा है। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, सिलेक्शन किस तरीके से होगा। मैंने शुरू में बताया था कि GATE Compulsory नहीं है, तो यहाँ पे इन्होंने GATE Compulsory नहीं लिया है, मतलब कि ये खुद ऑनलाइन एग्जामिनेशन भी कंडक्ट करेंगे। और अगर आप चाहते हो कि आपने GATE दिया है, अच्छे मार्क्स आएंगे, तो GATE स्कोर के थ्रू भी आप अप्लाई कर सकते हो। ऐसा भी इसमें ऑप्शन अवेलेबल है कि आप दोनों सिलेक्ट कर लो, आप एग्जाम भी दोगे, GATE का स्कोर भी रखने वाले हो, तो भाई दोनों में से जो अच्छा हो उससे सिलेक्शन हो जाए। तो भाई आपके पास दोनों ऑप्शन अवेलेबल है। ये जो एग्जाम है ये होगी मार्च 2024 में, गेट का रिजल्ट आने के अराउंड इसकी एग्जाम हो जाएगी। जबकि गेट का जो है 2024 तो अलाउ है ही, 2023 भी अलाउड है और 2022 भी यहाँ पे अलाउड है, ये इन्होंने यहाँ पे बता दिया है। अब यहाँ पे एक और चीज है कि भाई ये जो है कौन सी कौन सी ब्रांच, ये आपका डाउट होगा, मैं ब्रांच पे ही आ रहा हूं, लेकिन ऑलमोस्ट सारी ब्रांचेस इंजीनियर की eligible है, इसलिए मैंने अगर स्पेसिफिक होती तो पहले ही बता देता, लेकिन ऑलमोस्ट सारी ब्रांचेस इंजीनियरिंग की, सारी ब्रांचेस साइंस की eligible है। बात करते हैं यहाँ पे क्वालिफाइंग डिग्री, एकेडमिक रिक्वायरमेंट्स क्या है। तो आप यहाँ पे अगर फाइनल ईयर में हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, बिकॉज इन्होंने यहाँ पे क्या कहा है कि भाई आप यहाँ पे जो है whose qualifying degree name includes core degree name with any specialization are also eligible, ये eligible है। और साथ में इन्होंने ऐसा भी बताया हुआ है कि कौन सी डिग्रीज नहीं eligible है। फाइनल ईयर इसलिए eligible है बिकॉज आपकी अभी डिग्री का लास्ट सेमेस्टर चल रहा होगा और आप यहाँ पे जो है जॉब फाइंड करने निकले हो, इसमें अप्लाई कर दोगे तो ये वैसे भी एग्जाम मार्च में होने वाला है और इसकी पोस्टिंग आते आते आपका जून हो जाएगा, मतलब आप यहाँ पे जो है eligible होगे। और वैसे भी GATE-2024 को अलाउ किया हुआ है तो आप यहाँ पे eligible हो ही जाते हो। तो ये बहुत अच्छा है, फाइनल ईयर है, पैसा यहाँ पे बहुत अच्छा है, गेट से कोई लेना देना नहीं, अगर मिस हो गया है और नहीं दे रहे हो गेट तो बिना गेट के भी अप्लाई कर सकते हो, तो बहुत अच्छी अपडेट है। यहाँ पे बात करते हैं कि भाई आपकी एज लिमिट क्या होनी चाहिए। तो यार जनरल कैटेगरी की मैक्सिमम 26 साल, ओबीसी 29 और एससी एसटी 31 साल होनी चाहिए, और बाकी कुछ क्राइटेरियाज वगैरह है वो आप यहाँ पे रीड कर सकते हो। नाउ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, भाई यहाँ पे अगर आप गेट नहीं दे रहे हो, ये एग्जाम दे रहे हो, तो ये एग्जाम की तैयारी करनी होगी। हमने खास करके मैकेनिकल का जो है कोर्स बनाया हुआ है जो गेट के लिए बहुत हेल्प करेगा। अब गेट का और BARC का सिलेबस कोई अलग नहीं है, ये ऐसी चीज है ना कि भाई अगर आप गेट मिस कर गए हो तो आप BARC दे दो, लेकिन ऐसा नहीं कि ईजी है और गेट जो है वो हार्ड है, उल्टा गेट से हार्ड BARC है। जिन्होंने एक्सपीरियंस किया होगा उनको बहुत अच्छे से पता होगा, और जिन्होंने नहीं किया है एक बार सर्च करके कुछ वीडियोस को देख लो, आपको आइडिया आ जाएगा। तैयारी बहुत अच्छी करनी होगी, BARC अच्छा है, बहुत अच्छा है, तो कंपटीशन भी बहुत तगड़ा देखने को मिलेगा। GATE-2024 का हमने डेडिकेटेड कोर्स बनाया हुआ है जिसमें मैकेनिकल के सारे कोर्स सब्जेक्ट्स कवर्ड है, और ये जो है अभी आपको बहुत बहुत अफोर्डेबल एंड अच्छे प्राइस पे मिल जाएगा। आपको एक साल की वैलिडिटी मिलेगी, मतलब इसमें बीच में कोई भी और पीएसयू आती है और अगर आप चाहते हो कि भाई यहाँ पे वो पीएसयू में बैठना है, उसकी एग्जाम देनी है, अगर मैकेनिकल ब्रांच है तो ये कोर्स आपको वहां पे भी हेल्प करेगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, लिमिटेड टाइम के लिए आपके लिए ऑफर है। ये आपको कोर्स वैसे भी 15,000, 20,000, 30, 40, जिसका जैसा मन करता है वो प्राइस रख के यहाँ पे जो है प्रोवाइड कर रहा है। तो हमने वही लेवल का कंटेंट, टॉप क्लास फैकल्टी जो फिलहाल बहुत अच्छी कॉलेज में प्रोफेसर है, उन्होंने यहाँ पे उनसे कोलैब करके हमने इस कोर्स को रेडी किया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, चेक कर लेना। मैकेनिकल के ग्रेजुएट्स के लिए ये बहुत अच्छा है। बात करते हैं आगे, यहाँ पे एग्जाम पैटर्न क्या रहेगी। तो भाई एग्जाम पैटर्न में इन्होंने बताया हुआ है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें अगर आप सही टिक करते हो तो थ्री मार्क्स और गलत टिक करते हो तो माइनस वन होगा, नेगेटिव मार्किंग है। और यहाँ पे इन्होंने जो है बाकी क्या क्या होगा वो सारी चीजें जो है सिलेबस वगैरह वो आपकी ब्रांच से रिलेटेड होगा। समझ लो कि गेट की एग्जाम है, ज्यादा डिफरेंस नहीं है। और इसके लिए आपको जो है सौ क्वेश्चन एक सौ बीस मिनट मिलेंगे। ये आपकी एक समझ लो पैटर्न। अब सिलेबस का थोड़ा सा ओवरव्यू दिया है, जैसे कि आपकी साइंस फील्ड है या इंजीनियरिंग फील्ड है, उसका यहाँ पे जो है स्पेसिफिक सब्जेक्ट रिलेटेड पार्ट होगा। और यहाँ पे जो है बाकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग के सब्जेक्ट्स भी रहेंगे, जैसे कि आपका यहाँ पे general English, general knowledge, aptitude, ये सब भी आपका रहेगा, जो यहाँ पे कुछ चीजें आपके एप्टीट्यूड लेवल का सॉल्व करती है। तो इन शॉर्ट ये गेट का ही सिलेबस है। और आपको जो है थोड़ा सा मेजॉरिटी पार्ट जो है वो किसका आएगा, साइंस इंजीनियरिंग जो आपकी फील्ड है उसका। अब ये खास बात मैं आपको बता दूं, गेट में जनरली qualifying मार्क्स होते हैं 20 से 25 मार्क्स, 30 35 मैक्स इतने होते हैं, इसका 50% होता है, ठीक है। तो ये चीज मैं पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूं, थोड़ा सा तगड़ा रहेगा, डिफिकल्ट रहेगा। आते नेक्स्ट पार्ट पे, यहाँ पे अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो 500 रुपीज आपको यहाँ पे फीस पे करनी होगी from the male applicants belonging to general and OBC. अगर आप जनरल एंड ओबीसी से बिलोंग करते हो तो 500 रुपीज पे करने रहेंगे। And women candidates, SC ST, ये लोग जो है उनको यहाँ पे जो है फीस पे करने की जरूरत नहीं है, उनको यहाँ पे कंप्लीटली एक्सेम्प्ट किया हुआ है, तो आपको जो है फीस पे नहीं करनी है। लेकिन जिनको पे करनी भी है 500 इज नॉर्मल अमाउंट ऐसे ऑर्गेनाइजेशन में, ऐसे इंस्टीट्यूट में अप्लाई करने के लिए। अब आते हैं किस तरीके से अप्लाई करना है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि OCES DGFS है, तो आप यहाँ पे candidate can apply for only one OCS screening discipline, ये खास ध्यान रखना। आप यहाँ पे अप्लाई कर रहे हो तो ऐसा ना हो कि आपने यहाँ पे भी अप्लाई किया, यहाँ पे भी अप्लाई किया, आपको एक जगह पे ही अप्लाई करना है, इसका खास ध्यान रखना। अब यहाँ पे प्रोसेस बहुत सिंपल है, नया रजिस्ट्रेशन करना रहेगा जिसमें आपको basic email ID, mobile number की जरूरत पड़ेगी एंड फिर आप रजिस्ट्रेशन के लिए आगे बढ़ सकते हो। यहाँ पे प्रोसेस इंस्ट्रक्शंस एक एक स्टेज पे दिया हुआ है कि एक प्रिलिमिनरी स्टेज रहेगा जिसमें यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा OCES DGFS, ये आपने सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद आप प्रोसेस में आगे बढ़ोगे जिसमें आपके बाकी सारी चीजें जैसे कि नंबर, ये वो, आपकी मेजॉरिटी डिटेल्स, क्वालिफिकेशन कहाँ से किया, कितने परसेंटेज है, वो सब कुछ यहाँ पे मांगा जाएगा। तो आपको वो सारी चीजें फिलअप करनी रहेगी। ट्वेल्थ किया है, डिप्लोमा किया है, अंडर अंडर ग्रेजुएशन आपने कहाँ से किया है, टेंथ कहाँ से किया है, वो सब आपको फिल करना रहेगा। और आपको सारी चीजें फिलअप करने के बाद फीस पे करनी रहेगी। अब यहाँ पे सिचुएशन दी हुई है, अगर आप एग्जाम के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको सेंटर सेलेक्ट करने होंगे। अगर आप GATE-2024 के थ्रू अप्लाई कर रहे हो तो एडमिट कार्ड अपलोड करना होगा। अगर आप 23-22 के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको यहाँ पे जो है आपका गेट स्कोर अपलोड करना होगा।
और एक बात, यहाँ पे GATE-2024 का रिजल्ट तो आ ही जाएगा फेब एंड या मार्च स्टार्ट में, तो आपके पास लास्ट डेट है मार्च 24 की, जिस जब तक आपको यहाँ पे अप्लाई करना होगा। इन्होंने 2023 गलती से लिखा है, लास्ट ईयर के नोटिफिकेशन को ही एडिट किया हुआ है। नेक्स्ट आते हैं भाई ब्रांचेस वगैरह कौन सी है जो अप्लाई कर सकती है। अगर आपको ये स्क्रीन नहीं दिख रही है तो मैं आपको बता देता हूँ। मैकेनिकल eligible है, केमिकल eligible है, मेटलर्जी भी है और यहाँ पे इलेक्ट्रिकल भी, इलेक्ट्रॉनिक्स भी है और कंप्यूटर साइंस भी है और साथ में इंस्ट्रूमेंटेशन एंड सिविल भी है। ये यहाँ पे ब्रांचेस है इनका। अगर आपने बी बीटेक किया है, बीएससी किया है, आप अप्लाई कर सकते हो। कौन सी यहाँ पे जो है आपको BARC की कौन सी फील्ड में आपको मिलेगा, तो मोस्टली सेम है, मैकेनिकल का मैकेनिकल ही रहता है, ज्यादा डिफरेंस नहीं है। ये इंजीनियरिंग की बात हो गई, उसके अलावा की साइंस की डिसिप्लिन जिनमें काफी स्टूडेंट्स को डाउट रहता है। भाई आपने यहाँ पे अगर फिजिक्स से किया हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हो, M.Sc इन्होंने मांगा हुआ है और आप यहाँ पे eligible हो। बी बीटेक भी किया है, M.Tech इन इंजीनियरिंग फिजिक्स किया, अप्लाई कर सकते हो। केमिस्ट्री का भी ऐसा ही है, M.Sc integrated, M.Sc in chemistry, physical chemistry, organic, inorganic, analytical, आप यहाँ पे eligible हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब इन्होंने खास कहा है कि भाई अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो एक चीज पे खास नजर डालना कि कौन सी ब्रांच वाले eligible नहीं है, नहीं अप्लाई कर सकते हैं। तो इन्होंने और भी ब्रांचेस दी हुई है जो eligible है, जैसे कि फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के बाद बायो साइंस के बारे में भी बताया हुआ है। इतनी सारी ब्रांचेस है, food science, food technology, computational biology, bio informatics, यहाँ पे एनिमल साइंस है, food science, pathology and entomology, plant breeding, plant science, बहुत सारी है। और अगर आपने फूड टेक्नोलॉजी से बी बीटेक किया है, eligible हो। तो इन्होंने ऑलमोस्ट सारी ब्रांचेस के बारे में बताया हुआ है जो eligible है। नॉन eligible जो है उसका मैं नोटिफिकेशन का लिंक दे दूंगा, वहां पे आपको मिल जाएगी डिटेल्स। और एक चीज ये जो है इन्होंने बताया हुआ है कि OCS की स्क्रीनिंग डिसिप्लिन, यहाँ पे कौन सी यहाँ पे ट्रेनिंग स्कीम है, जैसे कि आप ज्वाइन करोगे तो कौन सी ब्रांच है वो बताया हुआ है, जैसे मैकेनिकल, केमिकल, मेटलर्जी, इलेक्ट्रिकल, ये सारी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो साइंस सब आ गया। फिर यहाँ पे जो है ये जो है ये चीजें आपको कहाँ मिल जाएगी, जैसे कि मान लो अगर आप जियोलॉजी करना चाहते हो तो जियोलॉजी जो है वो आपको यहाँ पे मुंबई में नहीं मिलने वाला है, तो आपको उसके लिए हैदराबाद जाना पड़ेगा। तो हैदराबाद एंड मुंबई के यहाँ पे जो है टेबुलर फॉर्मेट में बताया हुआ है स्कीम ऑप्शंस। तो इस तरीके से आपको नोटिफिकेशन के अंदर भी मिल जाएंगे। ये विजिबल नहीं है, कोई बात नहीं, टेंशन मत लो। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है उस पर बेसिक डिटेल्स है, वहां पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक है, वहां जाके आप पूरा रीड कर सकते हो। और बाय the way आप अगर GATE Mechanical के कोर्स को चेक करना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, जरूर से चेक कर लेना। डिटेल्ड कोर्स है, बहुत बढ़िया है, आपको बहुत हेल्प करेगा। सो आई होप आपको पूरी अंडरस्टैंडिंग मिल गई होगी। भाई एक गलती हो गई कि यार थोड़ा सा लेट बताया, इसके लिए मैं सॉरी कहना चाहूंगा, खास ध्यान रखूंगा, ये बहुत अच्छा लेसन था, लेकिन अभी भी टाइम है, अप्लाई कर दो। So that's it for today. उम्मीद करता हूं सब कुछ समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।